नमस्कार दोस्तों, apnipost में आपका एक बार फिर से स्वागत है। सड़कों में घुमाव होना एक आम बात है, लेकिन अगर ये घुमाव ज़्यादा हों तो सड़कें खतरनाक बन जाती हैं। अगर सड़कें बेहतर हों तो सफ़र का मज़ा भी अलग ही होता है, लेकिन दुनिया में कुछ सड़कें ऐसी हैं जिन्हें देखने में और उन पर गाड़ी चलाने में अच्छे अच्छों की हालत ख़राब हो जाती है। आज इन्हीं में से एक खतरनाक रोड के बारे में हम आपको बताएंगे, जिसमें सफ़र करना हर किसी के बस की बात नहीं है। यूरोप के ट्रॉलस्टिंगेन या ट्रॉल्सपाथ हो या फिर फ्रांस के कोल डे टूरिन रोड, हर कोई रोड खतरनाक मानी जाती है। ऐसे में आज हम आपको Atlantic Road के बारे में बताने जा रहे हैं। एक ओर जहां अटलांटिक की खूबसूरती, दूसरी ओर यह रोड बेहद ही खतरनाक बन पड़ी है। 1986 में नॉर्वे की Atlantic Road का निर्माण 64 कंट्री रोड के रूप में किया गया था। यह इतनी खतरनाक है कि इसका दोहरीकरण यानी कि इसको दोबारा नहीं बनाया गया है। इस रोड की चौड़ाई करीबन 9 फीट से भी कम बताई जाती है, जिसके कारण ट्रैफिक जैम लग जाता है और सर्दियों में इस रोड पर गाड़ी चलाना बेहद खतरनाक है, क्योंकि बर्फीले तूफान, भूस्खलन का खतरा बना रहता है। आपको बता दें कि Atlantic Road Norway के समुद्र में कई आइलैंड को जोड़ती है और इसकी लंबाई करीबन 8.5 किलोमीटर है और बीच में कुछ ऐसे घुमाव हैं जिन पर गाड़ी चला पाना हर किसी के बस की बात नहीं है। तो ऐसे में इस रोड पर वही गाड़ी चला सकता है जिसको गाड़ी चलाने का कुशल अनुभव प्राप्त है। हम आशा करते हैं जानकारी आपको रोचक लगी होगी और आप इसे अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर करेंगे। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।